हाय गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel question bank craft में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक शानदार कंपाइलेशन वीडियो जिसमें janmashtami के चार बहुत ही शानदार क्राफ्ट्स हम लोग तैयार करेंगे। एक ही वीडियो में चार आइडियाज़ आपको मिलने वाले हैं, तो हो जाओ तैयार, जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बनाने जा रही हूँ एक बहुत ही सुंदर सी गोपी और इस तरीके की काफ़ी सारी गोपियाँ आप बना के janmashtami में लगा सकते हो। और सबसे अच्छी बात बताऊँ, इसके लिए आपको किसी डॉल वॉल की ज़रूरत नहीं है यार, घर की सिंपल प्लास्टिक की बॉटल से ये बन जाएगी। तो सबसे पहले मैंने एक छोटी सी बॉटल ली है जिस पे निशान लगा के मैं इसको कुछ इस तरीके से कट कर रही हूँ। आप यहाँ पे कटर का यूज़ कर लेना, वरना नाइफ़ को सिंपली गर्म करके भी आप इसको कट कर सकते हो। अब इसकी बाकी बॉडी बनाने के लिए मैं पेपर का यूज़ करूँगी, जैसे इसके हाथ और बाकी जो भी पोर्शन होगा वो सब कुछ। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से सेलो टेप से सील करते हुए पूरे बॉडी पार्ट्स को जोड़ा है। और एक क्वेश्चन जो हम सबके दिमाग में यहीं पे आ गया है कि अगर सेलो टेप से सब कुछ कवर कर देंगे तो इसके ऊपर पेंट कैसे होगा, वो आपको अभी आगे पता चलेगा। तो इस janmashtami की सीरीज़ में तो मैंने अब तक बहुत कुछ बना डाला है, मतलब मुझे खुद यकीन नहीं हो रहा हमने स्टार्टिंग से लेके अब तक कितना कुछ बनाया है। और कल फाइनली आप सबकी रिक्वेस्ट पे आ रही है बड़ी झांकी की वीडियो, जिसमें मैं डेकोरेशन आपके साथ शेयर करूंगी कि इन सब चीज़ों को इकट्ठा करके आप कैसे सजा सकते हो। और अब बैक टू बैक आपको बड़ी-बड़ी डेकोरेशन के वीडियोज़ मिलेंगे। आज के कंपाइलेशन में भी मैंने काफ़ी मेहनत की है, क्योंकि मैं हमेशा कंपाइलेशन को सिंपल म्यूज़िक या किसी और चीज़ के साथ अपलोड करना पसंद नहीं करती। मुझे लगता है कि अगर मैं अपना नया वॉइस ओवर ऐड करके पोस्ट करूँ तो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होती है वो चीज़, और आपको ईज़िली समझ में भी आ जाता है, ताकि कोई डाउट हो तो ऑन द स्पॉट क्लियर हो जाए। तो बहुत सारा फेविकॉल लगा के हल्का सा वाटर मिक्स किया है, हालांकि फेविकॉल में मैंने टिश्यू पेपर को लगाया था इसकी पूरी बॉडी पे, जितने जितने हिस्से पे सेलो टेप का यूज़ किया था। और उसके ड्राई होने के बाद इसको पेंट करो। पेंट करने के बाद हम अपनी गोपी की आउटफिट बनाएंगे, जिसके लिए मैंने कॉटन के फैब्रिक का यूज़ किया है। इसकी आउटफिट आप लोग चाहो तो एक सिंगल फैब्रिक में रख के उसको भी डेकोरेट कर सकते हो, या फिर आप नीचे किसी दूसरे फैब्रिक की पट्टी लगाना, वो भी बहुत प्यारा लगेगा। और इसमें और एक अच्छा इफेक्ट देने के लिए मैंने सिल्वर कलर का गोटा यूज़ किया है। गाइज़, आप कोई भी बारीक लेस यूज़ करोगे ना, वो बहुत सुंदर लगेगी। और तारे, स्टोन्स, हाफ कट पर्ल्स ऐसी चीज़ें लगा दोगे तो घाघरा और उभर के दिखेगा। अब हम सबसे पहले अपनी गोपी को ब्लाउज़ पहनाएंगे, जिसके लिए फैब्रिक की पट्टियों को डबल में फोल्ड करके किनारे पे लेस लगाओ। और लेस को लगाने के बाद इसके साथ इसको कैसे अटैच करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो एक एक पीस अलग से ले लेके इस तरीके से किनारे में अटैच करना है और बीचों बीच एक बड़ी सी फैब्रिक की पट्टी लगानी है। ये कुछ ऐसा लगेगा, एक अच्छा सा ब्लाउज़ या चोली टाइप का तैयार हो गया।
अब यहाँ पे मैं नीचे इसको लहंगा वेयर करा रही हूँ, जिसके लिए सिंपली आपको फ्रिल डालनी है और बस ये भी हो गया। अब मैंने सोचा कि चुन्नी को मैं थोड़ा सा कलरफुल बनाऊं, तो ये मैंने पचरंगी लहरिए का एक फैब्रिक लिया है जिसको मैंने चुन्नी में कन्वर्ट किया है। गोपी के बाल आपको चुन्नी को अटैच करने के बाद ही लगाने हैं, क्योंकि फिर बालों के ऊपर से चुन्नी लगाओगे तो थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने तो ऊन का इस्तेमाल किया है, क्योंकि मेरे पास जो ब्लैक कलर का स्टिचिंग थ्रेड होता है वो अभी था नहीं, वो ख़त्म हो गया था, तो इसके लिए मैंने वूल यूज़ कर लिया। बट अगर आप स्टिचिंग थ्रेड यूज़ करोगे ना तो वो और ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इसके बाद इसका पूरा फेस मेकअप मैं एक्रेलिक पेंट का यूज़ करके ही कर रही हूँ। बस इसके आईज़, आईब्राउज, नोज़, लिप सारी चीज़ें बनाएंगे, बिंदी भी लगा दी मैंने। अब हम क्योंकि बना रहे हैं एक ऐसी गोपी जिसने हाथों में पकड़ी होगी फूलों की टोकरी, जिसके लिए आप जूट वगैरह का यूज़ कर सकते हो और उसको इस तरीके से गोल गोल घुमाना है। आपस में सिंपली मैंने इसको फेविकॉल का यूज़ करके ही चिपकाया है और बहुत ईजी था इसको स्टिक करना, बिल्कुल भी हार्ड नहीं था। अब एक हैंडल के लिए भी जूट का ही एक पीस लगा दो। यहाँ पे मैं सुपर क्ले का यूज़ कर रही हूँ इसकी टोकरी में फूल और पत्तों का इफेक्ट देने के लिए। सुपर क्ले का तो मैंने इस janmashtami में इतना क्रिएटिवली यूज़ किया ना कि आप सबको मेरे आइडियाज़ बहुत ज़्यादा पसंद आए। और बस इसी के साथ सुंदर सी गोपी हो गई तैयार। तो इस तरीके की काफ़ी सारी बना के आप सोचो अगर आप लगाओगे तो कितना प्यारा लगेगा। तो अब हम बनाने जा रहे हैं एक और बहुत ही यूनिक और एकदम इम्पॉर्टेंट झांकी जो हमारे कान्हा जी के जीवन में बहुत ज़्यादा महत्व रखती है। तो अब हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी झांकी जिसमें हमारे गोकुलवासी वृंदावन की ओर जा रहे होंगे। तो जैसे ये स्टोरी तो हम सब जानते हैं कि कैसे गोकुल पर कंस के राक्षसों ने बहुत ज़्यादा बार हमला किया था और इसीलिए सभी गोकुलवासियों ने ये तय किया कि वो लोग वृंदावन चले जाएंगे। तो उसी वक्त सारे गांववासी, कान्हा जी, नंद जी, यशोदा मैया, सभी लोग अपने सारे सामान जो भी उनकी बिलोंगिंग्स थी सब कुछ लेकर के पोटली वगैरह में बांध के, इसके अलावा अपनी गायों को लेकर के सब लोग जो हैं जा रहे थे बैलगाड़ियों में बैठ के। तो वो सुंदर सी जो झांकी थी उसका दृश्य आज हम लोग पूरा एक बनाने वाले हैं, जिसके लिए सबसे पहले मैं एक बहुत ही प्यारी सी और इजी सी बैलगाड़ी बना रही हूँ और इसका पूरा मेजरमेंट मैंने स्क्रीन पर दे रखा था, आप लोगों ने देख लिया होगा। तो इस तरीके से बेस के साथ हम इस पीस को जोड़ेंगे। यहाँ पे बीच में से मैंने जो पट्टियाँ कट की है उससे काफ़ी अच्छा डिज़ाइन आया है। और अब बैलगाड़ी के पहिए बनाने के लिए कार्डबोर्ड के ऊपर दो सर्कल्स को मैं ड्रॉ कर रही हूँ, एक बड़ा और एक उसी के अंदर छोटा। और अब इसको कट करने के बाद यहाँ पे आप कोई भी इस टाइप की चॉपस्टिक ले सकते हो, वुडन स्टिक या फिर कोई पेपर का रोल ले सकते हो, एकदम न्यू टूथपिक यूज़ कर सकते हो पहिए के बाकी हिस्सों को बनाने के लिए। और अब सभी चीज़ों को हम ब्राउन कलर से कलर कर देंगे। हमारे बैलगाड़ी का बेस, ये ऊपर की छत, इसके अलावा पहिए को, सारी चीज़ों को आपको अच्छे से ब्राउन कलर से कलर करना है। बैलगाड़ी का एक और वीडियो मैंने आप सबके साथ शेयर किया हुआ है, वो बैलगाड़ी काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन की थी, जो अभी मैं इस झांकी का जब आपको फाइनल लुक दिखाऊंगी तो उसमें मैंने वो बैलगाड़ी भी दिखाई है।
इसको मैं पूरा सिल्वर के टच में डेकोरेट कर रही हूँ, यानी कि मैंने इस तरीके की स्टोन लेस का यूज़ किया है। इसके अलावा शीशे यानी मिरर्स का भी यूज़ किया है। तो गाइज़ आज के वीडियो में तो मैंने चार चीज़ें कवर की है, बट इसके पहले इंडिविजुअली भी मैंने बहुत कुछ आप लोगों के साथ शेयर किया है और इससे पहले भी दो कंपाइलेशन वीडियोस मेरे चैनल पे जा चुके हैं। हर कंपाइलेशन में चार से पाँच चीज़ें मैंने आपको सिखाई ही है, तो उनको भी मैं लिंक कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में। अगर आपको एक ही वीडियो में इकट्ठे सारी चीज़ें देखनी है तो वो कर सकते हो आप। और अब क्योंकि हमें बहुत सारे गोकुलवासियों को बनाना है, लेकिन समय हमारे पास काफ़ी कम है, जबकि पहले मैंने जब वृंदावन बाज़ार सजाया था उसमें मैंने हाथों से आपको बना के पेंट करके कैरेक्टर्स भी बनाने सिखाए थे, लेकिन अब समय इतना कम है और गोकुलवासी भी बहुत सारे तैयार करने हैं। तो इसके लिए गाइज़ मैंने गूगल से प्रॉपर सर्च करके काफ़ी टाइम लगा के तीन इस तरीके के जो हैं ये प्रिंट आउट्स निकलवाए हैं। और इन प्रिंट आउट्स का कॉस्ट बहुत लोग पूछ रहे थे, तो इनका कॉस्ट है नाइन्टी, यानी थर्टी रुपीज़ की एक शीट मुझे मिली है, क्योंकि ये काफ़ी थिक पेपर पे मैंने प्रिंट आउट निकलवाए थे ताकि मैं लॉन्ग टर्म में इनको यूज़ कर सकूं। तो आप भी इसको कैसे यूज़ कर सकते हो।
तो ये
जो भी मेरे डिज़ाइंस थे इनका मैंने एक अलग से पीडीएफ बना दिया है, जिसका लिंक आपको ऊपर ही ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको क्या करना है, उस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना सिंपली, और फिर आप इनका अपने अकॉर्डिंग प्रिंट आउट निकलवा सकते हो। इससे आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा इसको बनाना, जिसमें भी गाइज़ एक एक फिगर को कट करना, बैक साइड पे कार्डबोर्ड लगाना, सभी को खड़ा करने के लिए एक प्रॉपर कार्डबोर्ड का स्टैंड भी लगाना, उसमें भी काफ़ी समय मुझे लग गया था। तो सोचो अगर आप एक एक को बना के पेंट करते तो कितना टाइम लगता। इसलिए ये ट्रिक आप फॉलो करना, इससे आपका काम बहुत आसान हो जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एकदम ऊपर ही ऊपर मैंने पीडीएफ दे दिया है, मेक श्योर आप उसको डाउनलोड कर लेना। अब यहाँ पे इन सभी पीसेस को कट करने के बाद कार्डबोर्ड के ऊपर अटैच कर देना, ग्लू से सिंपली स्टिक कर देना, और उसके बाद आप इनको एक एक करके कट करना। फिर हम कार्डबोर्ड के दो तरह के स्टैंड इसमें यूज़ करने वाले हैं। एक है जो मैंने थोड़ा सा इस तरीके का बनाया है जो बहुत ईजीली कम टाइम में बन जाएगा, और दूसरा स्टैंड है वो थोड़ा सा टाइम लेगा बट आई थिंक वो थोड़ा मजबूत ज़्यादा रहेगा। तो आप देख सकते हो अपने हिसाब से जो आपको ठीक लगे वैसा बना सकते हो। पहले स्टैंड की बात करें तो उसके लिए आपको गत्ते के सेम साइज़ के बहुत सारे टुकड़े लेने हैं और इनको आपस में इस तरीके से एक के ऊपर एक जोड़ते जाना है, इसकी लंबाई अच्छी खासी रखना। फिर इसको प्रॉपरली पेपर से पूरा सील कर दो कि इसके किनारे बिल्कुल भी दिखे नहीं, और उसके बाद इसको फिगर के बैक साइड पे अटैच कर दो। और दूसरा वाला अभी मैंने आपको दिखाया है, एक सिंपल पट्टी लेके उसको फ्रेम के तरीके से पीछे अटैच कर देना, उसके वज़न के अकॉर्डिंग आपका फिगर खड़ा हो जाएगा। अभी ये सारी चीज़ें मैंने इस तरीके से अरेंज कर दी है। ये वो दूसरी बैलगाड़ी है जिसमें मैंने कपड़े की पोटलियाँ और जो मैंने हैंडमेड साड़ीज़ बनाई थी पेपर का यूज़ करके वो रख दी है। और ये जो बैलगाड़ी के आगे आप दो बैल देख रहे हो, इनका वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। इसको मैं लिंक कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कार्डबोर्ड से ये बनाना भी आप सीख सकते हो।
ये रहे हमारे छोटे से कान्हा जी बैलगाड़ी के अंदर यशोदा मैया के पास सो रहे हैं। तो कैसी लगी आपको ये अद्भुत झांकी, कमेंट करके अभी के अभी बताओ। ये क्या हमारे गोकुलवासी कान्हा जी के साथ वृंदावन जाते हुए काफ़ी प्यारे लग रहे हैं। चलो अब बनाते हैं हमारे तीसरा craft जो कि होगी एक बहुत ही सुंदर सी गौशाला, जिसको बनाने के लिए कार्डबोर्ड को मैंने 24 इंटू एटीन सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग कट किया है और दो शीट्स को आपस में जोड़ेंगे बेस को मजबूत बनाने के लिए। अच्छा, वैसे अब तो janmashtami एकदम पास में ही है, janmashtami आ ही गई है, तो आप लोगों ने अब तक क्या-क्या तैयारियां की है, इसके अलावा हमारी इस सीरीज़ से सीख कर आपने क्या-क्या बनाया है, मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना। और मैं अपने कम्युनिटी टैब पे अपने सभी सब्सक्राइबर्स की बनाई हुई चीज़ों को पोस्ट करती हूँ उनके नाम के साथ। तो अगर आप कोई भी अपनी बनाई हुई चीज़ मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं जो आपने चैनल से सीख कर बनाई है, तो आप मुझे वो भेज सकते हैं उसकी फ़ोटोज़ मेरे इंस्टाग्राम पे। मेरे इंस्टाग्राम हैंडल का नेम है काव्यास क्रिएटिव आउटलेट। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ पे आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करती हूँ सबका टाइम टू टाइम रिप्लाई कर पाऊँ, तो वहाँ पे मैं आपकी पिक्चर्स देख के उनको कम्युनिटी टैब पे ज़रूर शेयर करूँगी, ताकि बाकी लोग भी देख सकें कि आपने कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें अपने हाथों से कान्हा जी के लिए इतनी मेहनत करके दिल से बनाई है। तो मेरे साथ शेयर करना मत भूलिएगा। गौशाला के बेस पे टिश्यू हमने लगाया था, वो ड्राई हो रहा है तब तक हम एक कंटेनर टाइप का बना रहे हैं। बेसिकली एक बेस बना रहे हैं जिसके ऊपर गाय के लिए घास, चारा ये सब आप रख सकते हो। इसको मैं इस तरीके से जोड़ूंगी और इसके ऊपर भी एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा मैं अप्लाई कर रही हूँ। इसको इसके हिसाब से कट कर लिया और मैंने पेस्ट भी कर दिया। बॉर्डर से कवर करने के लिए हमने कार्डबोर्ड की ही स्ट्रिप का यूज़ किया है। और बस अब इस बेस के साथ मैं इसको यहाँ पे इस तरीके से अटैच करूँगी। अब सारी चीज़ों को अच्छे से कर लेंगे हम पेंट। तो ये बेस मैंने पूरा ब्राउन कलर से कलर कर लिया है बहुत ही अच्छे से। और उसके बाद जो हमारा वो घास वगैरह रखने वाला बेस है उसको मैंने थोड़ा सा कलरफुल बनाया है, इसको एकदम डिफरेंट लुक देने के लिए। आज के वीडियो में ना एंड में मैंने एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा मंदिर भी बनाया है radha krishna जी के लिए, उसको भी ज़रूर देखिएगा। वो मंदिर मैंने उसी हिसाब से बनाया है कि एकदम कम टाइम में आप ही तैयार कर पाओ। इसके अलावा आप उसके अंदर अपने लड्डू गोपाल जी, अपने radha krishna को बिठाओगे तो बहुत प्यारा लगेगा वो, तो उसको भी ज़रूर देखना। और मैं तो कहूँगी उसको आप ट्राई करना अगर अभी तक आपने नहीं बनाया है तो। तो ये घास रखने का बेस हो गया जिसको मैंने चिपका दिया। अब यहाँ पे किनारे की फेंसिंग बाउंड्री बनाने के लिए बहुत सारे पेपर के रोल्स का हम यूज़ करेंगे। बहुत ज़्यादा भी नहीं है, बस चार ही रोल बनाने हैं। और उनको इस तरीके से पहले तो दोनों साइड से कट कर लो, ये वाला पोर्शन निकाल दो, फिर इसको तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करके कट करो। और ऐसे मैंने काफ़ी सारे ले लिए हैं। अब इनको मैं अलग से ब्राउन कलर की मदद से कलर करूँगी।
किनारे की फेंसिंग बनाने के लिए ज़रूरी नहीं कि पेपर के रोल ही यूज़ किए जाए, गत्ते की पट्टियों को कलर करके भी लगाया जा सकता है। जैसे मैंने पहले कान्हा जी के लिए बहुत सुंदर सुंदर बगीचे भी बनाए हैं, उनके अंदर मैं क्या करती थी, गत्ते की पट्टियाँ कट करके उनको मैं वाइट ऐसे पेंट कर लेती थी और उसके बाद जैसे अभी मैं रोल लगा रही हूँ ना, वैसे मैं पत, जो पट्टियाँ होती थी उनको किनारे से लगा के फिर इस टाइप का एक लंबा सा स्ट्रिप लेके सभी पट्टियों को ऐसे करके आपस में कनेक्ट कर देती थी, तो वो भी बहुत सुंदर लगता था। बट रोल्स भी आप ट्राई कर सकते हो, कुछ ना कुछ अलग अलग ऐसे आप कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अब हर साल की तरह कुछ ना कुछ अलग तो करना ही था, तो इस गौशाला में मैंने एक छत भी अटैच की है, जो मैंने मतलब कई बारी मैं करती हूँ, बट ये छत थोड़ी अलग टाइप की है। ये सिर्फ और सिर्फ उस जो हमने एक बेस बनाया ना घास रखने का, सिर्फ उसके ऊपर रहेगी, पूरी गौशाला के लिए छत नहीं है। ये थोड़ा अलग ही टाइप का आइडिया है और दिखने में बहुत प्यारा लग रहा था। रोल के ऊपर भी मैंने बॉल चेन लगाई है। छत बनाने के लिए कार्डबोर्ड के ऊपर की लेयर आपको फाड़ देनी है, जिसको निकालने का सबसे बेस्ट तरीका कि कार्डबोर्ड को ऊपर से जितना हो सके उतना गीला कर लो, ताकि ये ऊपर की लेयर ना खुद ही बहुत ईजीली निकल जाए। तो मैंने भी इसको गीला कर लिया था, तो मुझे कुछ ही सेकंड्स लगे और ये पूरी निकल गई। अब इसके बाद इसको मैं डबल में फोल्ड करूँगी एंड इसके ऊपर पिंक पेंट से हम पेंट करना शुरू करेंगे। तो यही मैंने मजेंटा कलर उस मंदिर में भी यूज़ किया है, बड़ा ही प्यारा लगता है मुझे ये शेड। हालांकि अब मेरा ये पूरा बॉटल फिनिश हो चुका है, बट कोई बात नहीं, हम इसको मिक्स एंड मैच करके आगे कुछ दो तीन कलर्स मिक्स करके भी बना लेंगे। अब यहाँ पे मैंने वही अपना सुपर क्ले ले लिया है, जिससे मैंने ऊपर ये पत्तों की बेल बनाई है और यहाँ पर मैं ये छत को अटैच कर रही हूँ, ये देखो इस तरीके से, और क्ले से ही थोड़ा सा और डिज़ाइन बना के इसको मैं शेप दे रही हूँ। अब इसके बाद ना गाइज़ यहाँ पे मैं गौशाला के लिए सोच रही हूँ एक बड़ा सा द्वार बनाऊँ आगे की तरफ, जो उसका एंट्रेंस बनेगा, जिसके लिए भी मैंने एक पीस लिया है और इसको मैं एक एकदम गेट के तौर पे कट कर रही हूँ, जैसे बीच में से आने जाने की प्रॉपर जगह रहे उस हिसाब से कट कर रही हूँ। और फिर मैं इसको कलर करूँगी वही अपना पिंक कलर यूज़ करके, क्योंकि मुझे पूरा थीम आपस में मैच करना है, तो मैं बहुत ज़्यादा कलर्स भी यूज़ नहीं कर रही। जैसे पिंक और ब्लू का थीम है तो उन्हीं के साथ मैंने यहाँ पे काम किया है। अब इसके बाद इसको भी पिंक कलर से कलर करके पूरा बॉल चेन वगैरह से मैं डेकोरेट करूँगी। किनारे पे लेस भी मैंने लगाई है और बस इसी के साथ हो गई हमारी खूबसूरत सी सुंदर सी गौशाला बनके तैयार। यहाँ पे बहुत सारी गायें लगाई है मैंने, कुछ टॉयज़ की हैं और एक के मेरे हाथों से बनी हुई गाय भी मैंने लगाई है। साथ में एंट्रेंस पे ही खड़े हैं हमारे कान्हा जी, जो अपनी गायों के साथ बड़े ही आनंद के साथ गौशाला में खेल रहे हैं। तो कैसी लगी आपको ये सुंदर सी झांकी, कमेंट करके ज़रूर बताना। ये गौशाला आप अपने बड़े जो गांव की झांकी सजाओगे उसमें लगाना ज़रूर। और चलो अब आज का लास्ट डीआईवाई कंप्लीट करते हैं, जो कि होने वाला है वो मंदिर, जिसके बारे में मैं कब से बात कर रही हूँ। और आप लोग भी अब सोच रहे होगे कि यार काव्या जल्दी से दिखा दो मंदिर, तुमने बहुत बात बोल दी उसके बारे में।
तो अब फाइनली हम मंदिर बनाना शुरू कर रहे हैं, जिसके लिए मैंने कार्डबोर्ड का एक बेस लिया है और इसका साइज़ है 25 फाइव इंटू फिफ्टीन सेंटीमीटर। दो शीट्स मैं जोड़ रही हूँ, दो नहीं एक्चुअली तीन शीट्स यहाँ पे मैंने जोड़ी। बैक साइड की दीवार बनाने के लिए 25 फाइव इंटू ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर का मैंने एक पीस और लिया है। ऐसे भी दो पीस लगाने थे बट इतना बड़ा मेरे पास कार्डबोर्ड था नहीं, तो मैंने यहाँ पे बहुत सारे टुकड़े जोड़ के इसको मजबूती दे दी बैक साइड पे। ये मंदिर वैसे साइज़ में काफ़ी अप्रोप्रिएट है, आप लोग सेम साइज़ फॉलो करके भी बना सकते हो। मैंने भी उस हिसाब से बनाया है कि मेरा जो radha krishna जी का विग्रह है वो इसमें आराम से विराजमान हो सके। इसकी छत बनाने के लिए 27 सेवन इंटू फोर्टीन सेंटीमीटर के कार्डबोर्ड के दो पीसेस मैं जोड़ रही हूँ। और अब इसके बाद इन सभी के किनारों को कवर करना ज़रूरी है, नहीं तो मंदिर का ओवरऑल लुक उतना अच्छा नहीं आएगा। तो किनारों को कवर करने के लिए मैं वही अपना टिश्यू पेपर यूज़ कर रही हूँ। फेविकॉल और वाटर को मैंने मिक्स किया है, ब्रश की मदद से मैंने इसको अप्लाई कर लिया और तीनों को ड्राई होने के बाद हम आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वाइट एक्रेलिक पेंट लिया है क्योंकि पहले वाइट का कोट अप्लाई करना ज़रूरी है, जिससे इसके ऊपर जो भी आप कलर लगाओ वो बहुत सुंदर दिखे। और वाइट कलर को अच्छे से अप्लाई करने के बाद मैं इसके ऊपर लगाऊंगी मेजेंटा कलर। तो गाइज़ कल की डेकोरेशन वीडियो के लिए मेरे पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं। मैं अभी ये वीडियो आपको मिल जाएगा तब तक मैं सारा कुछ प्लान करने वाली हूँ कि कौन सी चीज़ को मैं कहाँ लगाऊंगी और कैसे मैं अपनी झांकी को एक बहुत ही कमाल का लुक दे सकती हूँ। तो फ़िलहाल आज तो मेरा अभी प्लानिंग का प्रोसेस चलने वाला है और कल मैं उसको पूरा सुबह से शूट करना शुरू करूँगी ताकि शाम तक ओवरऑल कंप्लीट कर सकूँ, क्योंकि फिर एडिटिंग में भी एक दो घंटे चले जाते हैं तो एडिटिंग का काम भी रहेगा। फिर मैं आपके साथ वो ओवरऑल जब लुक शेयर करूँगी उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मुझे पता है आप लोगों को हर साल ही डेकोरेशन बहुत अच्छी लगती है। हर साल मैं बहुत ज़्यादा दिल से बहुत मेहनत करके कान्हा जी के लिए कुछ ना कुछ सजाती हूँ और उनका आशीर्वाद है कि हर साल ही इतने कमाल के आइडियाज़ दिमाग में आ जाते हैं। तो बस इसके बाद यहाँ पे मैंने ये सर्कल भी बना के पेंट कर दिए हैं। अब मैंने लाइफ में पहली बार पैलेट नाइफ़ यूज़ किया था तो थोड़ा सा मेरा हाथ यहाँ पे शेक भी कर रहा था क्योंकि मुझे डर लग रहा था कि कहीं मैं ख़राब नहीं कर दूँ। और आप लोग ये सेम चीज़ पेंट ब्रश का यूज़ करके भी कर सकते हो, पैलेट नाइफ़ है तो उसकी मदद से भी कर सकते हो। अब इसके बाद ये जो फ्लावर्स है ना, ये जैसे ही ड्राई हो जाएंगे ये कुछ ऐसे लगेंगे, लग रहे हैं ना एकदम थ्री डी लुक वाले फ्लावर्स। अब इसके बाद इनको भी मैं मिरर से डेकोरेट कर रही हूँ। यहाँ पे ना एक थीम के ऊपर चलना ज़्यादा बेटर रहेगा, जैसे स्टोन्स यूज़ कर रहे हो तो सिर्फ स्टोन यूज़ करो, मिरर्स यूज़ कर रहे हो तो सिर्फ मिरर्स यूज़ करो, या हाफ कट पर्ल्स यूज़ कर रहे हो तो सिर्फ हाफ कट पर्ल्स यूज़ करो। तीन चार चीज़ें मिक्स करोगे तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो एक इंडिविजुअल थीम को फॉलो करना बहुत प्यारा लगेगा। अब यहाँ पे हम काम करेंगे अपनी छत के और ओवरऑल डेकोरेशन में, जिसके लिए 27 सेवन इंटू एट सेंटीमीटर का मैंने गत्ते का टुकड़ा लिया है और इसके ऊपर मैं यहाँ पे जैसे हमारे मंदिर के ऊपर इस टाइप के ताज टाइप के डेकोरेशंस होते हैं ना, वो बनाने के लिए मैंने एक शेप इस तरीके का ड्रॉ करके कट कर लिया है और इसको मैं गत्ते के ऊपर ट्रेस करूँगी। ये हम क्यों ड्रॉ करते हैं? ताकि ये दोनों तरफ से सेम साइज़ का बने, नहीं तो कहीं पे बड़ा कहीं पे छोटा ऐसा बन जाता है। और इसको सिंपली कटर सिज़र इनकी मदद से आप कट कर लेना। मैंने दो टुकड़ों को जोड़ के पेंट भी कर लिया है और अब इसके ऊपर पेंट से शीशों से मैं डेकोरेशन करके इसको छत के साथ अटैच करूँगी। फिर हम बनाएंगे पिलर्स, जिसके लिए मेरे पास एक बहुत ही चौड़ा रोल था और ये अकेला रोल तो मैं क्या ही यूज़ करती, बहुत ही ज़्यादा बड़ा था, तो मैंने सोचा मैं इसको ही दो पीसेस में डिवाइड करके यूज़ कर लूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको पहले एक साइड से कट किया, उसके बाद इसको दूसरे साइड से कट किया और फिर मैंने इसको टेप से सिक्योर करके प्रॉपर दो खंभे बनाए, दो पिलर्स बनाए। तो ऑलमोस्ट हम लोग अपने वीडियो के एंड पोर्शन पे ही आने वाले हैं, बस थोड़ा सा ही पार्ट बाकी रह गया है और आपको फाइनली मैं अपने radha krishna के दर्शन करवा पाऊँगी। पिलर्स को मैं साटन रिबन और लेस की मदद से डेकोरेट करूँगी और अब पूरे मंदिर को कैसे असेंबल करना है वो क्लिप भी मैंने वीडियो में ही अटैच की है, तो अच्छे से आप लोग देखना। तब तक मैं आपको ये बता दूं कि मुझे ये radha krishna जी कैसे मिले। तो थ्री अगस्त को मेरा बर्थडे था, जिस दिन मेरी एक दोस्त ने मुझे ये radha krishna जी का विग्रह गिफ्ट किया था और उसी दिन से मेरे मन में था कि मुझे radha krishna जी ने आशीर्वाद दिया है, मेरे बर्थडे पे वो मेरे घर पे आए हैं, तो मुझे उनके लिए एक बहुत प्यारा सा मंदिर बनाना है और आप सबके साथ भी शेयर करना है ताकि आप सब भी इसको बना सको। तो कैसा लगा आपको ये ज़रूर कमेंट करके बताना। ये दो वुडन पीकॉक्स हैं जो मैंने इसी साल ख़रीदे हैं। अगर आपको आज का ये कमाल का वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Radhe Radhe.